कॉंग्रस अद्दक्ष राहूल गांधी ने सोमवार को अमेठी जाने के जानेक से पहले यूपी के बारवंकी में जनसभा को संबोधित किया और पार्टी प्रतेशी के लिए इस समर्थन मांगा उन्होंने पीए मोदी को निशाने पर लेते हुए कहा कि आज देश का चौकिदार ही चोर है और देश की जनता ही उसे हटाएगी वे हैदरगट के 24 ही में बारवंकी से कॉंग्रस उमेद्वार तनुझ पून्या के समर्थन में जनसभा को संबोधित कर रही थी उन्होंने कहा कि गरीबों को लाखो रुपए कैश देने का जूटा वाइदा करके पीए मोदी ने अंबानी और अडानी जरसे अमीरों को फाइदा पहुचाया है लेकिन इस बार जनता सच जान चुकी है और भाश्पा को सबक सिखाएगी उन्होंने केंदर में कॉंग्रेश सरकार बनने पर एक साल में 22 लाख सरकारे नौकरी देने का वाइदा किया है उन्होंने कहा कि इनमें से 10 लाख नौकरियां पंचायतों में स्रजित की जाएंगी उन्होंने नई रोजगार के लिए लाइसेंस नहीं लेने महिलाओं को लोकसवा विधासवा में 33 फेज़ी आरक्षन और किसानों के लिए अलग बजट जारी करने का वाइदा किया साथ में राहूल गांधी ने सरकार बनने पर गरीबों की खाते में नियाई योज़ना के तहट हर साल 32,000 रुपए देने का वाइदा किया पर करजा लिया वापिस नहीं दिया जेल से बाहर है देखा आपने निरभ मोधी 35,000 रुपए ले गया जेल से बाहर है मगर अगर अगर आप हिंदुस्तान के किसी भी जेल में जाओगे आपको दिखेंगा कि वहाँ पे किसी किसान ने 20,000 रुपए का करजा लिया वापिस ने दिया उसको जेल में डाल दिया किसान को 20,000 रुपए करजा ना लुटाने पे जेल में डाल देते हैं और अने लंबानी को 45,000 फ्रोर ना लुटाने पे और पैसा देते हैं वो जेल के बाहर बैठता है हमारे किसान जेल के अंदर हो